Hello everyone, this is Priyanka. आपके अपने channel study in home with Priyanka पर स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं k k hebbar के बारे में। k k hebbar से बनने वाले प्रश्न जो हैं, जितने भी tgtpgtart में पूछे गए थे, वो आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और जो लोग नए हों इस चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको टॉपिक वाइज वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, k k hebbar का पूरा नाम है। k k hebbar का पूरा नाम है। ऑप्शन पढ़ते हैं, A Krishnakant Hebbar, B Kettigeri Krishna Hebbar, C Krishna Kumar Hebbar या डी इनमें से कोई नहीं। तो k k hebbar का पूरा नाम क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा बी केट्टीगेरी कृष्ण हेब्बर। अर्थात k k hebbar का पूरा नाम केट्टीगेरी कृष्ण हेब्बर था। फिर चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, k k hebbar का जन्म कहाँ हुआ था? k k hebbar का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन पढ़ते हैं, ए केट्टीगेरी कर्नाटक में, बी कांकरोली राजस्थान में, सी गुजरात के नवसारी कस्बे में या डी इनमें से कोई नहीं। तो k k hebbar का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर हो जाएगा केट्टीगेरी कर्नाटक में। आप लोग ऐसे भी याद रख सकते हैं कि के, के से मतलब हो गया केट्टीगेरी और एक और के से मतलब हो गया कर्नाटक। तो k k hebbar का जन्म केट्टीगेरी कर्नाटक में हुआ था। और इनका जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 1912 ईस्वी में, यानी 1912 ईस्वी में केट्टीगेरी कर्नाटक में k k hebbar का जन्म हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, k k hebbar ने कला में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया था? k k hebbar ने जो कला में डिप्लोमा प्राप्त किया था वो कहाँ से प्राप्त किया था? ऑप्शन पढ़ते हैं, Shanti Niketan Kala Bhavan, B J J school of art Mumbai, C government college of arts and crafts Kolkata या D national college of arts Lahore. तो k k hebbar ने कला में डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया? उत्तर हो जाएगा B J J school of art Mumbai से, यानी J J school of art Mumbai से 1940 से 1945 के मध्य। कब से कब तक? 1940 से 45 के मध्य, अर्थात 5 साल इन्होंने 1940 से 45 के मध्य J J school of art Mumbai से कला का डिप्लोमा प्राप्त किया। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत सरकार ने k k hebbar को पद्मश्री पुरस्कार से प्रदान किया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
पूछा जा रहा है प्रश्न में कि भारत सरकार ने के के हेब्बर को पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया था। ऑप्शन पढ़ते हैं ए उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, बी उन्नीस सौ सोलह ईस्वी, सी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी या डी अठारह सौ इकसठ ईस्वी। तो भारत सरकार ने के के हेब्बर को पद्मश्री से कब सम्मानित किया? उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में भारत सरकार ने के के हेब्बर को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया था। जितने भी कलाकार हैं और उनको जितने भी जो पुरस्कार मिलते हैं, जैसे पद्मश्री हो गया या पद्म भूषण हो गया या पद्म पद्म विभूषण हो गया, तो ये तीनों ही पुरस्कार कलाकारों से संबंधित पूछ लिए जाते हैं, तो आप लोग इनको पढ़ के जाइएगा। जैसा कि इस क्वेश्चन में बताया गया है कि के के हेब्बर को पद्मश्री उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? लय की अनुभूति प्राप्त करने के लिए के के हेब्बर ने नृत्य कला की शिक्षा प्राप्त की थी। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये कि लय की अनुभूति प्राप्त करने के लिए के के हेब्बर ने नृत्य कला की शिक्षा प्राप्त की थी। ऑप्शन पढ़ते हैं ए पंडित सुंदरलाल से, बी पंडित केशव प्रसाद से, सी पंडित दीनदयाल से या डी इनमें से कोई नहीं। तो लय की अनुभूति प्राप्त करने के लिए के के हेब्बर ने नृत्य कला की शिक्षा पंडित सुंदरलाल से प्राप्त की थी। उत्तर क्या हो जाएगा? पंडित सुंदरलाल, यानी पंडित सुंदरलाल ही थे जिन्होंने नृत्य कला की शिक्षा प्रदान की थी। और किसको की थी? के के हेब्बर ने की थी। और नृत्य कला में भी कौन सा नृत्य? कथक नृत्य। कौन सा? कथक नृत्य। इस कथक नृत्य को ही पंडित सुंदरलाल ने सिखाया था के के हेब्बर को। और हम कैसे याद कर सकते हैं? जैसे के के हेब्बर, तो के के हेब्बर से हमें पता है कि उनका जन्म कहाँ हुआ था? कर्नाटक में, कर्नाटक के केट्टीगेरी में, यानी का का आ रहा है। तो कथक, तो कथक कहाँ का नृत्य हो जाएगा? कर्नाटक का। तो कर्नाटक का जो कथक नृत्य है तो उसकी शिक्षा पंडित सुंदरलाल से के के हेब्बर ने प्राप्त की थी। क्वेश्चन कैसे भी घुमा के पूछ लिया जाए तो इस क्वेश्चन में आप लोग बता दीजिएगा कि के के हेब्बर ने कथक नृत्य जो सीखा था वो पंडित सुंदरलाल से सीखा था। कथक नृत्य है कहाँ का? तो ये कर्नाटक का है। फिर चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा के के हेब्बर को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? पिछले क्वेश्चन में जो पद्मश्री था वो क्वेश्चन पूछा गया था कि पद्मश्री कब सम्मानित किया गया था, तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। लेकिन इस इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि भारत सरकार द्वारा के के हेब्बर को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? ऑप्शन पढ़ते हैं ए उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, बी उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में, सी अठारह सौ सतासी ईस्वी में या डी उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में। तो के के हेब्बर को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में।
यानी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में ही के के हेब्बर को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। और पद्मश्री कब सम्मानित किया गया था? तो जो पद्मश्री सम्मान है वो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में सम्मानित किया गया था भारत सरकार के द्वारा। तो हम कह सकते हैं कि के के हेब्बर को पद्मश्री और पद्म भूषण इन दोनों ही पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। के के हेब्बर की कला पर किसका प्रभाव था? के के हेब्बर की कला पर किसका प्रभाव था? ऑप्शन पढ़ते हैं A Amrita Shergill Paul Gauguin, B Amrita Shergill Raza, C दोनों का, या डी इनमें से कोई नहीं। के के हेब्बर की कला पर किसका प्रभाव था? उत्तर हो जाएगा हमारा ए अमृता शेरगिल और पाल गोगिन। अमृता शेरगिल और पाल गोगिन का प्रभाव हमें के के हेब्बर की कला पर देखने को मिलता है। फिर आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? के के हेब्बर का प्रसिद्ध चित्र है। के के हेब्बर का प्रसिद्ध चित्र है। ऑप्शन पढ़ते हैं ए मुर्गों की लड़ाई, बी धान कूटते हुए, सी भिखारी, या डी ये सभी। तो के के हेब्बर के जो प्रसिद्ध चित्र हैं, यहाँ पे क्वेश्चन में होना चाहिए था कि के के हेब्बर के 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 हेब्बर के चित्र हैं या प्रसिद्ध चित्र हैं। तो इस क्वेश्चन का उत्तर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी ये सभी, क्योंकि मुर्गों की लड़ाई, धान कूटते हुए और भिखारी, ये तीनों ही जो चित्र हैं वो के के हेब्बर के द्वारा बनाए गए हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा ये सभी। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? इनमें से कौन सा चित्र के के हेब्बर का नहीं है? इनमें से कौन सा चित्र के के हेब्बर का नहीं है? ऑप्शन पढ़ते हैं A rickshaw pullers, B horse dance, C Gol market के भिखारी, या डी रॉकेट सीरीज। तो इनमें से कौन सा चित्र है जो के के हेब्बर का नहीं है? उत्तर हो जाएगा हमारा सी गोल मार्केट के भिखारी। तो ये जो गोल मार्केट के भिखारी है ये किसका हो जाएगा? तो ये हो जाएगा बीसी सान्याल का। किसका हो जाएगा ये? बीसी सान्याल। और बीसी सान्याल का पूरा नाम क्या है? तो भावेश चंद्र सान्याल। क्या नाम है बीसी सान्याल का पूरा नाम? भावेश चंद्र सान्याल। तो के के हेब्बर के द्वारा बनाए गए जो चित्र है, एक तो हो जाएगा रिक्शा पुलर्स, दूसरा हो जाएगा हॉर्स डांस और तीसरा जो हो जाएगा वो रॉकेट सीरीज। रिक्शा पुलर को हम हिंदी में क्या कहेंगे कि रिक्शा खींचने वाला। पुलर्स का मतलब क्या होता है? खींचने वाला। क्वेश्चन कैसे बनेंगे कि अगर क्वेश्चन में अगर जैसे एग्जाम में जो क्वेश्चन बनता है तो वो इंग्लिश वर्ड भी रख देता है, जैसे कि इसमें दिया गया है रिक्शा पुलर्स, या हिंदी में भी रख सकता है कि रिक्शा खींचने वाला किस चित्र जो है वो किसके द्वारा बनाया गया है, तो के के हेब्बर के द्वारा बनाया गया है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि कोई जो हिंदी में लिखे गए हैं जो इंग्लिश वर्ड, तो उनके हमें अर्थ भी पता होने चाहिए, जिससे कि एग्ज़ाम में किसी भी तरीके से पूछा जाए तो हम उसका उत्तर दे सकें। तो इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा कि गोल मार्केट के जो भिखारी हैं वो के के हेब्बर का के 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 हेब्बर के द्वारा नहीं बनाया गया है। ये किसके द्वारा बनाया गया है? बीसी सान्याल के द्वारा। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? के के हेब्बर को ललित कला एकेडमी नई दिल्ली से राष्ट्रीय पुरस्कार कितनी बार मिला? के के हेब्बर को ललित कला एकेडमी नई दिल्ली से राष्ट्रीय पुरस्कार कितनी बार मिला? ऑप्शन पढ़ते हैं ए चार बार, बी पाँच बार, सी तीन बार या डी दो बार। तो इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा? सी तीन बार। यानी के के हेब्बर को ललित कला एकेडमी नई दिल्ली से जो राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है वो तीन बार मिल चुका है। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? दी तमाशा फोक डांस किसका चित्र है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि दी तमाशा फोक डांस किसका चित्र है? ऑप्शन पढ़ते हैं A N S Bendre, B K K Hebbar, C Amrita Shergill या डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा? के के हेब्बर। यानी के के हेब्बर के द्वारा दी तमाशा फोक डांस जो चित्र है वो बनाया गया है। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? के के हेब्बर के अंतिम दिनों की चित्र शैली है। के के हेब्बर के अंतिम दिनों की चित्र शैली है। ऑप्शन पढ़ते हैं ए रेखात्मक व शास्त्रीय, बी रेखात्मक तथा त्रिकोणात्मक, सी शास्त्रीय तथा त्रिकोणात्मक या डी इनमें से कोई नहीं। तो के के हेब्बर की जो अंतिम दिनों की चित्र शैली है तो उसका उत्तर क्या हो जाएगा? रेखात्मक और शास्त्रीय। यानी के के हेब्बर की अंतिम दिनों की जो चित्र शैली है वो रेखात्मक तथा शास्त्रीय दोनों ही है। फिर अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? के के हेब्बर की एकल प्रदर्शनियाँ कहाँ कहाँ लगी? के के हेब्बर की एकल प्रदर्शनियाँ कहाँ कहाँ लगी? ऑप्शन पढ़ते हैं ए कोलकाता, बी नई दिल्ली, सी बंगलौर या डी ये सभी। तो के के हेब्बर की जो एकल प्रदर्शनियाँ हैं वो कोलकाता में भी लगी हुई हैं, नई दिल्ली में भी लगी हैं और बेंगलौर में भी लगी हैं। तो उत्तर क्या हो जाएगा? डी ये सभी। अर्थात के के हेब्बर की जो एकल प्रदर्शनियाँ हैं वो कोलकाता, नई दिल्ली और बेंगलौर इन तीनों ही जगह पे लगी हुई हैं। फिर अगला क्वेश्चन क्या कहता है? के के हेब्बर की मृत्यु कब हुई? के के हेब्बर की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन पढ़ते हैं ए अठारह सौ छियानवे ईस्वी, बी उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, सी उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी या डी इनमें से कोई नहीं। तो के के हेब्बर की जो मृत्यु है वो उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में हो गई थी। उत्तर क्या हो जाएगा? बी उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी। फिर पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कहता है?
के के हेब्बर पर J J school of arts Mumbai के किस प्राचार्य का प्रभाव पड़ा? क्या पूछ रहा है इस क्वेश्चन में कि के के हेब्बर पर J J school of art Mumbai के प्राचार्य का प्रभाव पड़ा, यानी किस प्राचार्य का प्रभाव पड़ा? यानी के के हेब्बर जब J J school of art में शिक्षा प्राप्त कर रहे थे तो उस समय कौन कौन प्राचार्य के पद पर नियुक्त था? तो ऑप्शन पढ़ते हैं A Charles Gerard, B John Griffiths, C George Wittet या डी जगन्नाथ अहिवासी। तो के के हेब्बर पर J J school of arts Mumbai के जो चार्ल्स जेरार्ड थे उनका प्रभाव पड़ा। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ए चार्ल्स जेरार्ड। अगला क्वेश्चन क्या आता है, इनमें से कौन सा चित्र के के हेब्बर का नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि अक्सर ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम में, पूछे भी जाते हैं कि इनमें से कौन सा चित्र के के हेब्बर का नहीं है। ऑप्शन पढ़ते हैं A Krishna the charioteer, B peacock, C fish seller या डी माय डियर फ्रेंड. तो मैं आपको बता दूं कि जो के के हेब्बर के द्वारा बनाया गया जो चित्र नहीं है तो उत्तर क्या हो जाएगा? My dear friend. My dear जो फ्रेंड है, ये जो चित्र है ये भूपेन खक्कर के द्वारा बनाया गया है। किसके द्वारा बनाया गया है? भूपेन खक्कर के द्वारा। यानी भूपेन खक्कर के द्वारा ही ये माय डियर फ्रेंड यानी मेरे प्रिय मित्र, यह जो चित्र है वो भूपेन खक्कर के द्वारा बनाया गया है। ठीक है, तो के के हेब्बर के द्वारा बनाया गया कौन सा चित्र हो जाएगा? कृष्णा द चैरिएटर यानी कृष्णा का सारथी। चैरिएटर का मतलब क्या होता है? सारथी। और दूसरा हो जाएगा पीकॉक यानी मोर, और सी यानी फिश सेलर्स मतलब मछली बेचने वाले। तो ये तीनों ही जो चित्र हैं, कृष्णा द चैरिएटर, पीकॉक और फिश सेलर्स, ये तीनों ही जो चित्र हैं वो के के हेब्बर के द्वारा बनाए गए हैं। जबकि जो माय डियर फ्रेंड है यानी मेरे प्रिय मित्र, यह जो है भूपेन खक्कर के द्वारा बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा? D, my dear friend. फिर हमारा जो कि लास्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि बांग्लादेश का जन्म किसका चित्र है? ये यूपी टीजीटी 2021 में यानी पिछली साल ही क्वेश्चन पूछा गया था, जो पेपर हुआ था 2021 वाला, तो उसमें ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था कि बांग्लादेश का जन्म किसका चित्र है। ऑप्शन पढ़ते हैं A Krishna Hawalaji Ara, B Maqbool Fida Hussain, C B C Sanyal या डी k k हेब्बर। तो बांग्लादेश का जो जन्म है वो k k हेब्बर के द्वारा बनाया गया है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी k k हेब्बर। आप लोगों को ये क्वेश्चन कैसे लगे प्लीज़ कमेंट्स में करके ज़रूर बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी हो प्लीज़ ये भी बताइएगा कमेंट्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।